ओम श्री राम अम्बग नाथ सवित। मैं Ghansham Yadav, वर्ली गाँव उपासना सेंटर। वैसे तो हम Bapu भक्तों के जीवन में हर क्षण कुछ न कुछ अनुभव आता रहता है, और जो Bapu के पास आते हैं ऐसा लगता नहीं मुझे कि उनको Bapu का अनुभव न हो। मेरे साथ एक मेरा जो अनुभव है ये 2011 का है। मेरे छोटे बेटी की शादी थी गांव में, उत्तर प्रदेश, 23 जून को। तो उस वक्त बरसात बरसात का महीना होता है, काफ़ी आंधी तूफान आते हैं गांव में। मेरे घर वाले भी कह रहे थे कि शादी इस महीने में रखने की क्या ज़रूरत थी, हम लोग बाद में रख लेते तो भी चलता। हमने कहा ठीक है, अब जो होगा देखा जाएगा। तो 22 तारीख को मेरी बड़ी बेटी लखनऊ रहती है, तो लखनऊ से Bapu जी का पादुका लाई थी। तो शादी के पहले हम लोगों ने घर में पादुका पूजन वगैरह किया। बोले शादी के पहले हम लोग पादुका पूजन कर लेंगे, फिर शादी करेंगे। और गांव में मेरे घर के सामने जहाँ पे शादी की विधि वगैरह निभाई जाती है उसको हम लोग माड़ो कहते हैं। और माड़ो में सुबह पंडित जी आए, वहाँ पे पूजन वगैरह किए। तो उन्होंने आह्वान किया गणपति का, शंकर का, विष्णु का। तो मैंने उनसे कहा यार तुम सब भगवान का आह्वान कर लो, मेरे Sadguru का भी आह्वान कर लो। तो मैंने Bapu जी की छोटी फ़ोटो जो जेब में थी वहाँ रख दिया। मैंने कहा ये मेरे Sadguru का भी आह्वान करो कि आप आइए और निर्विघ्न कार्य संपन्न कीजिए। और मन में सबके ये था अगर यार बरसात हो गया, तूफान होगा तो कैसे होगा, कार्यक्रम कैसे हो पाएगा। तो मेरे जो घर, मेरे घर के एक 300 मीटर दूरी पे खुले खेत में वहाँ पे टेंट हाउस लगा था, वहाँ पे बाराती रुके थे। और मेरे घर से बाईं तरफ अढ़ाई तीन सौ मीटर की दूरी पे बारातियों के खाना पीना, यानी बाराती और घर के सब लोग मिला के लगभग हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ जन का लगभग खाना था, गांव वालों का सब मिला के। बोले आप बरसात हो जाएगी बड़ी दिक्कत हो जाएगी। रात में Bapu की दया से बारात आई। शादी अक्सर यूपी में रात में होती है, तो रात में विवाह का कार्यक्रम हुआ। तो जो हमारे परिचय वाले थे लोग गांव के बगल के हमारे, वो सब आए। जो जो आता था सब ये कहते, सबके मुँह सब लोग एक ही प्रश्न कहते थे, यार यहाँ बारिश नहीं हुई? हम नहीं। और कई लोगों ने ये बात हमसे पूछा, अरे यहाँ पे बारिश नहीं हुई? हमने कहा नहीं। और Bapu की दया से निर्विघ्न रूप से सब विधि, शादी, रस्म सब रस्में हो गई, सब कुछ हो गया, लोगों का भोजन हो गया। बाराती जहाँ खेत में ठहरे थे खाना पीना खा के आराम कर रहे थे वहाँ पे।
जब सुबह हुआ तो हमको पता चला कि जब वो सब गांव के लोग आने लगे, बोले यार ये तो कमाल है यार, ताज्जुब वाली बात है कि मेरा घर जहाँ पे शादी हो रही थी, जहाँ पे बारात टिकी थी खेत में और जहाँ पे खाने की व्यवस्था थी, मैंने मेरे घर के सामने 300 मीटर बारात टिकी थी, बाएं तरफ 300 मीटर पे खाने की व्यवस्था थी और घर के सामने शादी का कार्यक्रम वगैरह हुआ। इतने दूर में खाली बरसात नहीं हुई थी और 500 मीटर दूरी पे, 500-600 मीटर के लगभग दूरी पे घर के चारों तरफ बरसात हुई थी, खाली बीच में बारिश नहीं हुई थी। और ये मेरा गोवर्धनधारी केवल Bapu ही कर सकता है। हरिओम श्री राम अम्बज्ञ नाथ।